हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो नेशनल इनकम का प्रोडक्शन मेथड हम लोगों ने फिनिश कर लिया था। आज हम करने वाले हैं नेशनल इनकम का इनकम मेथड। और ध्यान रखना, ये जो इनकम मेथड है बहुत इंपॉर्टेंट है। बोर्ड एग्जामिनेशन में इनकम से चांस बहुत ज्यादा है। इवन एक्सपेंडिचर मेथड जो अगले क्लास में करेंगे वो भी इंपॉर्टेंट है। तो इन तीनों मेथड से प्रोडक्शन, इनकम, एक्सपेंडिचर, इनसे मिलाकर फोर टू सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन बनना ही बनना है। और आपको इतने अच्छे समझा दूंगा कि डैम श्योर आपको पक्का अच्छा लगेगा। अपनी बुक का कोई भी क्वेश्चन आज की अभी की आधे घंटे की क्लास के बाद आप कोई भी क्वेश्चन उठाकर आराम से कर सकते हो, इसकी गारंटी है, बन जाएगा आपसे। तब वीडियो को लाइक कर देना, क्लास चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। डेली सात बजे अकाउंट्स इको वीडियो, अकाउंट्स इको की जो वीडियो है या बीएसटी की वीडियो डेली शाम को सात बजे आती है हमारे चैनल पे, तो प्लीज प्लेलिस्ट में जाके पुरानी वीडियोस देख लो जो मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी टू सेशन के लिए अब तक बनाई है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं इनकम मेथड। हेडिंग डालो फटाफट, फिर हम क्वेश्चन भी बनाएंगे, काफी सारे क्वेश्चन बनाएंगे। और ये जो पीडीएफ है क्वेश्चंस का, इसके अंदर काफी सारे क्वेश्चंस हैं, वो आपको हमारे Telegram channel Sunil Panda 2021-2022 channel पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। हेडिंग डालो इनकम मेथड। देखो नेशनल इनकम यानी कि एनएनपीएफसी, एनएनपीएफसी को निकालने के लिए हमारे पास तीन मेथड है, प्रोडक्शन मेथड, इनकम मेथड और एक्सपेंडिचर मेथड। तो इनकम मेथड से जो निकलता है, प्रोडक्शन मेथड से तो बता दिया था मैंने आपको जीडीपी एमपी निकलता है, इनकम मेथड से निकलता है एनडीपीएफसी, और एनडीपी एट एफसी को हम लोग डोमेस्टिक इनकम भी कहते हैं। एनडीपीएफसी यानी कि डोमेस्टिक इनकम। अब एनडीपीएफसी निकालने के लिए मुझे चार चीजों को जोड़ना है बस, और कुछ नहीं। चार चीजों को मैं जोड़ूंगा, सॉरी यहाँ पे तीन चीजों को जोड़ूंगा तो आपके पास आ जाएगा एनडीपीएफसी। कुछ नहीं करना, सबसे पहले इन तीन चीजों को जो बताने वाला हूं मैं, आप उसे जोड़ दो, तुम्हारा एनडीपीएफसी आ जाएगा। और एक बार अगर आपका एनडीपीएफसी आपको मिल गया तो आप एनडीपीएफसी से जिसको चाहो उसे कन्वर्ट करके निकाल सकते हो इजीली। तो सबसे पहली चीज इनकम मेथड में जो हम लेते हैं वो है कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज। सबसे पहली चीज क्या लेते हैं? Compensation of employees, compensation of employees. दूसरी चीज जो लेते हैं, स्पेस छोड़कर बनाना मेरी तरह, रेंट, रॉयल्टी, इंटरेस्ट, प्रॉफिट। ध्यान समझना, rent plus royalty plus interest plus profits, rent, royalty, interest, profit. तो सबसे पहले बताओ क्लास क्या लेते हैं? कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज। फिर क्या लेंगे? रेंट, रॉयल्टी, इंटरेस्ट, प्रॉफिट। ठीक है, rent, royalty, rent, royalty, interest, profits. ठीक है, और तीसरी चीज जो लेते हैं वो लेते हैं mix income self employed, mix income self employed. मैं ये करके आपको समझाता हूं। देखो ये इनकम मेथड है, तो इनकम मेथड के अंदर हम क्या करते हैं, लोगों की इनकम को काउंट करेंगे। तो इनकम कैसे मिल सकती है लोगों को, तो सबसे पहला जो क्लास इनकम मिलने का तरीका है वह है कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज। आपको बुक में दिया होगा, क्वेश्चन में दिया होगा। अगर सर कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज नहीं दिया तो हम क्या करेंगे बेटा, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज अगर नहीं दिया होगा तो देखो दिया है फिर तो आपको सब पार्ट को देखना ही नहीं है जो रेड कलर में लिखने वाला हूं अभी। लेकिन अगर आपको कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज नहीं दिया है तो आप इसके दो सब पार्ट लोगे। सबसे पहला जो पार्ट होता है वो होता है wages and salaries in cash and kind, in cash and kind, ठीक है। पहला क्या है, वेजेस एंड सैलरीज, ठीक है, wages and salaries in cash and kind. जो लोगों को वेज मिल रहा है, सैलरी मिल रहा है, चाहे वो कैश में मिल रहा हो चाहे अदर देन कैश मिल रहा हो, वो लेंगे। और दूसरा क्या लेंगे क्लास, एम्प्लॉयर। ध्यान समझना क्लास, एम्प्लॉयर लिखा है मैंने, एम्प्लॉय नहीं लिखा। एम्प्लॉय काम करता है, एम्प्लॉयर उससे काम करवाता है। एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स सोसाइटी, ठीक है, टुवर्ड्स सोसाइटी लिखा हो सकता है, ठीक है, या लिखा हो सकता है टुवर्ड्स सोशल सिक्योरिटी स्कीम। क्या लिखा हो सकता है, सोशल सिक्योरिटी स्कीम या सोसाइटी। तो हम ये दोनों कब लेंगे, इन दोनों को कब ऐड करेंगे, जब आपको कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज नहीं दिया होगा। अगर आपको कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज दिया है फिर तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज नहीं दिया है तो हम wages and salary in cash and kind लेंगे और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स सोसाइटी, इन दोनों को हम लेंगे। क्लियर है यहाँ तक? दूसरी चीज जो हमें लेनी है वो क्या लेना है, रेंट, रॉयल्टी, इंटरेस्ट, प्रॉफिट। अच्छा, रेंट, लोगों को रेंटल इनकम मिलता है, अगर मेरी प्रॉपर्टी है तो मुझे रेंट मिलेगा उस पर, कोई फ्लैट है, मकान है, मुझे किराया मिलेगा उस पर, तो वो रेंटल इनकम है। तो अगर रेंट नहीं दिया होगा तो उसकी जगह कुछ ले नहीं सकते, वो जीरो होगा। फिर रॉयल्टी क्या होता है क्लास, जैसे बुक ऑथर होते हैं, किसी ने कोई बुक लिखी है उसको रॉयल्टी मिलती है, जब भी बुक सेल होगी तो क्लास उसकी सेल पे एक परसेंट जो है वो ऑथर को मिलता है, लिखने वाले को, राइटर को, दैट इज कॉल्ड रॉयल्टी। अगला है इंटरेस्ट, ब्याज, अगर मैंने किसी को पैसे दे रखे हैं तो मुझे ब्याज मिलेगा उस पर। और क्लास कंपनी का प्रॉफिट्स। लेकिन अगर आपको रेंट नहीं दिया तो जीरो, रॉयल्टी नहीं दिया जीरो, इंटरेस्ट नहीं दिया जीरो, बट अगर आपको प्रॉफिट नहीं दिया गया है तो प्रॉफिट के तीन पार्ट होते हैं। तो सबसे पहला पार्ट जो है प्रॉफिट का, उसको बोलते हैं अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स। प्रॉफिट का सबसे पहला पार्ट अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स। जो दूसरा पार्ट है वो है डिविडेंड, और जो तीसरा पार्ट है वो है कॉर्पोरेट टैक्स। ध्यान समझना, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज देखना है पहले क्वेश्चन में, मिल गया तो अच्छी बात है, नहीं मिला तो उसके दो पार्ट लोगे, wage and salary in cash and kind और employer contribution toward society. Second जो चीज आपको लेनी है वो लेनी है rent, royalty, interest, profit. Rent नहीं दिया होगा जीरो, रॉयल्टी नहीं दिया होगा जीरो, इंटरेस्ट नहीं दिया होगा जीरो, प्रॉफिट्स अगर नहीं दिया होगा तो प्रॉफिट्स के तीन पार्ट लोगे आप, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, डिविडेंड और कॉर्पोरेट टैक्स। तो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स जिसको हम लोग रिजर्व बोलते हैं, रिजर्व अकाउंट्स में, यहाँ बोलते हैं रिटेन अर्निंग्स, ठीक है। अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट मतलब रिटेन अर्निंग या रिजर्व जो आपने अभी तक बांटा नहीं है, जो आपने प्रॉफिट का हिस्सा नहीं बांटा है। डिविडेंड तो आप जानते ही हो क्लास, प्रॉफिट का वो हिस्सा जो बांट दिया जाता है। कॉर्पोरेट टैक्स जो है वो क्लास कंपनीज के लिए टैक्स लगता है, जो कंपनीज के ऊपर टैक्स लगता है ना, कॉर्पोरेशन टैक्स, ये वो है। तो अगर तुमको प्रॉफिट्स नहीं दिया गया है तो तुम इन तीनों चीजों को ऐड करोगे, और अगर आपको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया है और टैक्स दिया हुआ है तो टैक्स को भी ऐड करोगे, बिकॉज आपको प्रॉफिट बिफोर टैक्स लेना होता है, ये प्रॉफिट किसी भी चीज को देने से पहले का है, टोटल प्रॉफिट है। तीसरी चीज होती है class mix income self employed. Mix income क्या होता है कि अगर मेरा ही बिजनेस है और मैं ही बिजनेस का आ, मालिक हूं और मैं उस पर काम भी कर रहा हूं, मतलब बिजनेस मेरा और काम भी मैं कर रहा हूं अपने बिजनेस के अंदर, तो मुझे अपने बिजनेस से कुछ इनकम मिलेगी। मैं मानूंगा कि भाई अगर मैं काम नहीं करता तो इस काम कोई और करता, उसे तनख्वाह देना पड़ता, तो वो जो इनकम है, मतलब मैं खुद अपने बिजनेस से जो पैसा कमा रहा हूँ, that is called mix income self employed. सीधी सी बात है, अगर मेरा खुद का एक स्कूल है और मैं उसमें अकाउंट्स पढ़ा रहा हूँ बच्चों को, या इको पढ़ा रहा हूँ, बीएसटी पढ़ा रहा हूँ, तो उसमें क्लास जो मेरी इनकम होगी that is called mix income self employed. तो मुझे इन तीनों चीज़ों को जोड़ना है। मैं रिपीट कर रहा हूँ क्लास, अगर आपको कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज दे रखा है तो आपको फिर ये वेजेस, सैलरी और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन नहीं लेना। अगर आपको कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज दे रखा है तो वेजेस, सैलरीज और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन को नहीं लेना। लेकिन अगर तुमको कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज नहीं दिया गया है तो तुम वेजेस, सैलरी लोगे और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन भी लोगे। Second thing, rent, royalty, interest अगर आपको नहीं दिया तो आप जीरो ले लो, लेकिन प्रॉफिट्स अगर आपको नहीं दिया तो उसके तीन पार्ट ढूंढना। तो पहले मैं ढूंढूंगा प्रॉफिट्स को, अगर मुझे प्रॉफिट्स मिल गया तो फिर मुझे ये तीनों नहीं लेना है। लेकिन अगर मुझे प्रॉफिट्स नहीं दिखा क्वेश्चन में तो मैं जीरो नहीं मानूंगा, फिर मैं ढूंढूंगा अनडिस्टर्ब प्रॉफिट, डिविडेंड और कॉर्पोरेट टैक्स। सर इन तीनों में से भी कोई नहीं दिया होगा तो, तो बड़ा जीरो मान लेना। लाइक अनडिस्टर्ब प्रॉफिट दिया, डिविडेंड दिया, टैक्स नहीं दिया तो जीरो मान लेना, ठीक है। और मिक्स इनकम सेल्फ एम्प्लॉयड नहीं दिया होगा तो उसको भी क्या करेंगे, जीरो मान लेंगे। ओके, तो ये आपका पूरा का पूरा इनकम मेथड होगा। कोई भी क्वेश्चन आप इजीली बना लोगे, अभी देखना। और कन्वर्जन करना मैंने आपको पहले ही सिखा रखा है तो आप उसको भी अच्छे से देख लेना। तो मिक्स इनकम, सॉरी, इसके बाद लिखते हैं if in question, if in question, if in question operating surplus is given, operating surplus is given, अगर किसी क्वेश्चन में ये आइटम दिया गया हो that is called operating surplus, तो अगर किसी क्वेश्चन के अंदर ऑपरेटिंग सरप्लस दिया गया है then ignore point number second, आपको पॉइंट नंबर सेकंड को इग्नोर कर देना है, यानी आपको इसको नहीं लेना है। क्यों? क्योंकि ऑपरेटिंग सरप्लस जो है वो पॉइंट नंबर सेकंड को ही कहते हैं पूरे के पूरे को, क्योंकि जो ऑपरेटिंग सरप्लस है, ये जो ऑपरेटिंग सरप्लस है ये सम के बराबर है किसके, operating surplus is equal to rent plus royalty plus interest plus profit. Operating surplus किसके बराबर है? रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट प्रॉफिट्स के। तो अगर आपको ऑपरेटिंग सरप्लस ही दे रखा है, यानी कि अगर आपको रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट प्रॉफिट ही दे रखा है, तो आप फिर क्यों लोगे अलग से रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट प्रॉफिट को, समझ रहे हो बात को? तो इसीलिए ऑपरेटिंग सरप्लस अगर आपको गिवन दे रखा है तो आपको कुछ भी नहीं लेना है एक्स्ट्रा, ठीक है। फिर आप ऑपरेटिंग सरप्लस ले लो, वही रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट प्रॉफिट के बराबर है। तो ये हो गया क्लास आपका पूरा का पूरा इनकम मेथड, स्क्रीनशॉट ले लो और ये बिल्कुल फाइनलाइज है। अब मैं आपको दिखाता हूँ क्लास कुछ क्वेश्चंस और कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क मिलेंगे। मैं बता दे रहा हूँ क्लास जो पीडीएफ है आपको हमारे Telegram Channel, आप टेलीग्राम ढूंढ लेना, 2021-2022 पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। आप क्वेश्चंस बना सकते हो, इवन इको बीएससी के सारे Notes, अकाउंट्स के सारे क्वेश्चन, सब कुछ आपको वहीं पर ही मिलता है, that is free of cost. Okay, चलो हम अब बात करते हैं। अच्छा ये रहा एक क्वेश्चन इनकम मेथड का, तो मैं इसे बनाने वाला हूँ। आप देखना क्लास कितनी सिंपल तरीके से बन जाएगा। अगर आप आ, क्या गलती करोगे वो बता दूंगा आपको अच्छे से, बट आप मेरा तरीका फॉलो करना जैसे मैं बता रहा हूँ आपको वैसे ही, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे क्वेश्चन को ढूंढना है। बच्चे बोलते हैं सर आपको कैसे पता चलेगा कि इनकम मेथड लगाना है या एक्सपेंडिचर लगाना है, प्रोडक्शन मेथड मेथड लगाना है। तो बेटा देखो, जिस चीज का आइटम गिवन होगा, अगर मैं आपको दूध दे दूं, चीनी दे दूं, चाय पत्ती दे दूं और मैं बोलूं कुछ बना के लेके आओ, तो भाई चाय ही तो आएगा ना माइंड में। उसी तरीके से अगर आपको रेंट दिया है, इंटरेस्ट, रॉयल्टी, टैक्स दिया है, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज दिया है, तो जाहिर सी बात है कौन सा मेथड लगा पाओगे आप? आप प्रोडक्शन सॉरी प्रोडक्शन तो नहीं लगा पाओगे ना, तो आप इनकम ही लगाओगे, ठीक है। तो इनकम मेथड से निकलेगा क्या बोलो, अभी मैं आपको बोर्ड एग्जामिनेशन का भी दिखा दूंगा कि कैसे बोर्ड एग्जामिनेशन में प्रेजेंट करना है, बट एक दो क्वेश्चन ऐसे देख लेते हैं पहले। एनडीपीएफसी, इसको निकालने के लिए सबसे पहले क्या लेते हो आप? कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज। मुझे फॉर्मूले में क्या ढूंढना है? अगर तुम्हारे सामने वेज आ जाए, सैलरी आ जाए, तो घबराना मत, उनको पिक मत करना, पिक कभी मत करना। देखो फॉर्मूले में क्या है, सबसे पहले फॉर्मूले में क्या है, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज ढूंढो, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज है कि नहीं। सर मिल गया। अगर तुम्हें कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज मिल गया तो तुमको वेजेस, सैलरी, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन को देखने की भी जरूरत नहीं है। दूसरी चीज जो तुमको चाहिए वो है रेंट, रॉयल्टी, इंटरेस्ट, प्रॉफिट। तो रेंट कितना है, रॉयल्टी, इंटरेस्ट और प्रॉफिट्स कितना है? सर प्रॉफिट नहीं है, तो प्रॉफिट के तीन पार्ट है ना, प्रॉफिट नहीं है तो मैं तीन पार्ट ढूंढूंगा, प्रॉफिट होता तो मैं तीन पार्ट नहीं ढूंढता। तो पहला पार्ट क्या है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, वो दे रखा है आपको ट्वेंटी, डिविडेंड आपको दे रखा है हंड्रेड और कॉर्पोरेट टैक्स आपको दे रखा है फिफ्टी। और फिर लेना है class mix income self employed last में, तो आपको मिक्स इनकम सेल्फ एम्प्लॉयड नहीं दिया गया है, तो ये एनडीपीएफसी आ जाएगा। बच्चे बोलते सर आपको निकालना तो एनएनपीएमपी है। बेटा निकालना कुछ भी सही, निकालना कुछ भी सही, लेकिन जो इनकम मेथड हम लगाएंगे तो इनकम मेथड से तो यही निकलेगा ना।
income method से तो यही निकलेगा, इसीलिए क्लास में इसको निकाल देता हूँ, तो आएगा सत्रह सौ दस, वन सेवन वन जीरो। बट मुझे निकालना क्या है, N N P F C, given क्या है एन डी पी एफ सी, ध्यान समझना, मुझे निकालना क्या है N N P M P, but given क्या है एन डी पी एफ सी। तो मैं कन्वर्ट करना तो सिखा ही रखा है मैंने आपको। नेट से ग्रॉस में जाने के लिए क्या करोगे, प्लस डेप, डोमेस्टिक से नेशनल में जाने के लिए क्या करोगे, प्लस N F I A, F C से एम पी में जाने के लिए क्या प्लस करोगे, प्लस एन I T, F C से एम पी में प्लस एन I T. तो एन डी पी एफ सी आ गया सत्रह सौ दस प्लस डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन आ गया seventy plus N F I A net factor income from abroad आ गया माइनस का ten, minus N I T net indirect tax आ गया सिक्सटी। तो हम देख लेते हैं क्लास को, सत्रह सौ दस प्लस सेवेंटी माइनस टेन और माइनस सिक्सटी, तो ये आ गया सत्रह सौ एक सेकंड, एक सेकंड क्लास, कुछ इसमें शायद मिस्टेक हो गई है, एक बार चेक कर लो। आपको निकालना क्या है N D P F C, sorry आपको निकालना क्या है एन एन पी एम पी, हाँ, और गिवन क्या है क्लास एन डी पी एफ सी। अच्छा ये नेट इंडेक्स सिक्सटी है ना, तो ये प्लस करेंगे ना, माइनस क्यों करती है, ठीक है। अब चेक कर लेते हैं, सत्रह सौ, यहाँ पे आ गया क्लास सत्रह सौ दस प्लस करेंगे सेवेंटी और माइनस करोगे आप इसमें टेन, सत्रह सौ सत्तर। एक बार चेक कर लेते हैं क्लास, शायद यहाँ पे कुछ मिस्टेक हुई हो। सबसे पहले हम क्या लेते हैं बताओ, कॉम्पनसेशन एम्प्लॉइज ये एट हंड्रेड है, ये एट हंड्रेड है, मे भी आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे बहुत कोई सिली मिस्टेक कर रखा होगा। उसके बाद हमें लेना rent royalty interest profit, rent तीन सौ है, रॉयल्टी आपका चालीस है, इंटरेस्ट आपको दे रखा है क्लास यहाँ पे इंटरेस्ट आपको चार सौ दे रखा है, प्रॉफिट से जगह लोगे अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट ट्वेंटी, डिविडेंड आपको दे रखा हंड्रेड और कॉर्पोरेट टैक्स आ गया आ गया फिफ्टी। तो इनको जोड़ने से सत्रह दस ही आ रहा है, एक बार आप भी जोड़ लो फटाफट क्लास। चार्जेस चार सौ और ये आ गया hundred plus twenty plus fifty plus eight, तो ये सत्रह, ठीक है बिल्कुल। आपको निकालना क्या है एन एन पी एम पी, तो एन से एन, अच्छा ये सबसे पहली बात ना, ये सत्तर हमने बेमतलब जोड़ दिया है क्योंकि ये एन और एन सेम है, तो हमें डेप्थ तो लेना ही नहीं था इसमें। अब ठीक है, ये हमने शायद गलत ले रखा था इसलिए आंसर नहीं आया था, पता नहीं क्या आया दिमाग में। भैया डेप्रिसिएशन आप तब लेते हो जब ग्रॉस से नेट का डिफरेंस होता है, तो यहाँ तो नेट और नेट है ना, तो यहाँ आप डेप नहीं लोगे, ठीक है। Sorry for my mistake, I hope आप लोगों ने सही किया होगा, आपने डेप नहीं लिया होगा, ठीक है। तो ये आ गया सेवनटीन हंड्रेड सिक्सटी, ये बिल्कुल आंसर आ गया परफेक्ट। तो अगर ग्रॉस, अगर ये ग्रॉस होता है ना तो हम क्या करते हैं, डेप ऐड करते हैं, बट यहाँ तो नेट है, ये भी नेट है, तो डेप का तो कोई काम नहीं है। डोमेस्टिक नेशनल है और एफसी और एमपी है, बस उसका काम करेंगे हम और कुछ नहीं, ओके। तो ये फिफ्टीन क्वेश्चन हमारा हो गया। एक्सपेंडिचर मेथड तो अगली क्लास में करेंगे। अच्छा देखो ये क्वेश्चन है नाइनटीन क्वेश्चन। अब इस नाइनटीन क्वेश्चन में क्या बोला आपको, जीएनपी एमपी निकालना है, जीएनपी एमपी इनकम मेथड से भी और एक्सपेंडिचर मेथड से भी। तो बोर्ड के प्रेजेंटेशन में मैं इसको इनकम मेथड से करके देखता हूं और आप इसे एक्सपेंडिचर मेथड से तब करना जब एक्सपेंडिचर मेथड हो जाएगा और देखेंगे आंसर सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक है। तो हम सबसे पहले मान लो बोर्ड में मैं कर रहा हूं, तो बोर्ड में मैं कैसे करूंगा बोर्ड एग्जामिनेशन में, देखो सबसे पहले सॉल्यूशन। तो मैं सबसे पहले यहाँ लिखूंगा बाय यूजिंग By using income method. कौन सा मेथड लगाएंगे? Income method. और इनकम मेथड से निकलता क्या है क्लास? एनडीपीएफसी। जब मैं इनकम मेथड लगाऊंगा तो क्या निकलेगा? एनडीपीएफसी निकलेगा इनकम मेथड से। तो सबसे पहले हम इनकम मेथड से क्या लेंगे बताओ जरा, एनडीपीएफसी अगर निकलेगा तो सबसे पहले हम क्या लेते हैं इनकम मेथड में? कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज। ढूंढो कितना है, वो 400 है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे, यहाँ पे लिख देंगे कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज। आप बोर्ड एग्जामिनेशन में फॉर्मूला लगाओगे ताकि अगर कोई छोटी मोटी मिस्टेक हो जाती है तो आपका सारा ना कटे। तो कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज कितना आ गया आपका? 400। दूसरी चीज क्या लेनी है आपको? रेंट, फिर लेना है रॉयल्टी, फिर लेना है आपने इंटरेस्ट, फिर लेना है यहाँ पे प्रॉफिट्स, फिर लेना है मिक्स इनकम सेल्फ एम्प्लॉयड, ठीक है, मिक्स इनकम सेल्फ एम्प्लॉयड। तो जब आप इन सबको ऐड कर दोगे तो तुम्हारा आंसर जो आएगा वो आएगा एनडीपीएफसी। फिर एनडीपीएफसी को जिसमें मर्जी उसमें कन्वर्ट कर देना। तो रेंट आ गया 20, रेंट आ गया 20। रॉयल्टी कितना आ रहा है क्लास यहाँ पे? रॉयल्टी क्वेश्चन में गिवन नहीं दिख रहा मेरे को, इंटरेस्ट है 30, रॉयल्टी नहीं दिख रहा, इंटरेस्ट 30 है। और प्रॉफिट्स जो है वो आपको यहाँ पे दे रखा है, चेक करो, प्रॉफिट्स आपको नहीं दिया गया है। तो इसके तीन पार्ट है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, डिविडेंड और कॉर्पोरेट टैक्स, ठीक है। अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, डिविडेंड और कॉर्पोरेट टैक्स, तो इन तीनों को जोड़ेंगे तो 40, यहाँ पे आप लिख देना 45 प्लस 5 प्लस 10, तो ये आ गया 50 60, ठीक है। और मिक्स इनकम सेल्फ एम्प्लॉयड आपको दे रखा है क्या? मिक्स इनकम सेल्फ एम्प्लॉयड भी आपको नहीं दिया, तो उसको भी आप ब्लैंक ले लो। तो ये क्लास आ गया आपका कितना? 510, 510। पर तुमको जो निकालना है वो क्या निकालना है? G N P M P। तो तुमको निकालना क्या है? G N P M P तुमको निकालना है। और गिवन क्या है बताओ जरा? गिवन है एनडीपीएफसी। तो नेट से ग्रॉस में आने के लिए अब ऐड करेंगे प्लस डेप, डोमेस्टिक से नेशनल में आने के लिए हम करेंगे plus NFI. I hope formula आपने याद कर लिया होगा, प्लस एनआईटी। तो आप चेक कर लो, ये आ गया 510 प्लस, ढूंढो डेप्रीशिएशन का दूसरा नाम क्या है? कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल, तो वो आपको 10 दे रखा है यहाँ पे। Net factor income from abroad NFI है, net factor income from abroad वो देखा माइनस का 10, वो है माइनस का 10, plus NIT net indirect tax वो देखा 50, वो देखा आपको 50, तो आपका आंसर आ गया 560। ओके, देखो कितने सिंपल तरीके से आंसर आ जाएगा, बिल्कुल ईजीली। तो आप इसी तरीके से क्लास बोर्ड एग्जामिनेशन में, अगर आपको बोर्ड एग्जाम में आता है क्वेश्चन लिखने के लिए, तो आप बिल्कुल इसी पैटर्न से क्वेश्चन को बनाओगे, इसी पैटर्न से क्वेश्चन को लिखोगे। एक बार हम एक्सपेंडिचर मेथड भी सीखेंगे अगली क्लास में। जब हम एक्सपेंडिचर मेथड अच्छे से कर लेंगे ना, तब मैं आपको एक वीडियो और बनाऊंगा आपके लिए, जिसमें मैं टफ टफ क्वेश्चंस को, जहां पे ट्रिकी क्वेश्चंस हैं, उनको क्लास बनवाऊंगा, आपको सारे फॉर्मूले याद कराऊंगा एक साथ ट्रिक बनवा के। बहुत कुछ मैंने सोच रखा है क्लास आपकी एजुकेशन को बिल्कुल परफेक्ट बनाने के लिए। तो बस मुझे चाहिए क्लास आपका सपोर्ट। चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, अच्छा लगे लाइक करो। आप अगर मुझे मोटिवेट करोगे क्लास, मैं आपको डबल ट्रिपल रिटर्न करूंगा। ये क्लास मेरा पैशन ही है पढ़ाना, वो आपको दिख भी रहा होगा, ठीक है। डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए काम कर रहा हूँ, बस आपका सपोर्ट चाहिए, फ्री ऑफ कॉस्ट, बस सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबाना है और कुछ नहीं। 21 क्वेश्चन।
आप चाहो तो वीडियो पॉज करके खुद भी बना सकते हो 21 क्वेश्चन को, तो मैं बना के दे रहा हूँ क्लास, देखो किस तरीके से। तो सबसे पहले मैंने इस क्वेश्चन में देखा तो मुझे इनकम मेथड के काफ़ी आइटम मिल गए, तो मैं सबसे पहले एनडीपीएफसी इनकम मेथड को लगाकर निकालूंगा। तो एनडीपीएफसी कैसे निकलेगा? कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज ढूंढो। सर इसमें कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज नहीं दिया गया है, मैं मुझे ये दिख रहा है, लेकिन अभी आप इन सब पे मत जाना, पहले आप कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज को ढूंढो, वो नहीं मिल रहा है, छोड़ दो उसको। अब उसके दो पार्ट देखो, सबसे पहला क्या है, wages and salaries in cash and kind. तो ये रहा कैश, ये रहा काइंड, दोनों को मैं जोड़ देता हूँ, 700 प्लस 100। फिर मुझे लेना एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, गलती से भी, गलती से भी एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन नाइन्थ पॉइंट में दिया वो मत लेना। क्वेश्चन ढंग से नहीं पढ़ोगे तो पक्का गलत कर बैठोगे। इसमें गलती कहाँ होती है, आप क्वेश्चन को ढंग से पढ़ा करो, क्वेश्चन में ही फंसाएगा आपको। फिर आपको क्या लेना है class, rent, royalty, interest, profit. Rent मिल गया मेरे को, ऑपरेटिंग सरप्लस दिया होगा तो नहीं लेना आपने उसको, ठीक है। रॉयल्टी ढूंढो कितना है क्लास, रॉयल्टी अभी बहुत डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस भी कराऊंगा, कई कई क्वेश्चन में ऑपरेटिंग सरप्लस निकालना भी होता है तो मैं वो क्वेश्चन भी कराऊंगा, बट एक बार एक्सपेंडिचर मेथड हो जाए तब। क्यों? क्योंकि कई सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जिसके अंदर इनकम एक्सपेंडिचर दोनों एक साथ लगेंगे, समझ रहे हो बात को? तो इसीलिए मैं एक्सपेंडिचर करा दूंगा, फिर मैं आपको एक और वीडियो बना के सारे टफ क्वेश्चन को निपटा देंगे इसमें, ठीक है। 80 हो गया रेंट, रॉयल्टी ढूंढो कितना है, रॉयल्टी, रॉयल्टी जीरो, इंटरेस्ट कितना है 100, प्रॉफिट्स कितना है 210। अगर आपको प्रॉफिट्स दे रखा है तो फिर आपको बिल्कुल भी, अ, कुछ और चीज़ नहीं लेना। टैक्स ऑन प्रॉफिट्स, इसी टैक्स ऑन प्रॉफिट को कॉर्पोरेट टैक्स बोलते हैं, वो हमें नहीं लेना है। लास्ट क्या है, मिक्स इनकम सेल्फ एम्प्लॉयड क्या दिया हुआ है, हाँ 250 दिया हुआ है, ओके। तो यहाँ पे प्रॉफिट्स आपको 210 दिया था और ये आपको 250 दिया हुआ है, तो 210 प्लस 250 तो 460 ये हो गया, प्लस ये आपका 180 हो गया, और ये हो गया क्लास आपका 825, अ, एक सेकेंड, हाँ तो ये आ गया 1965, 1965। तो आप चेक करोगे 700 प्लस एक 800, तो ये हो गया 825, प्लस करोगे इसमें 80 तो आएगा 905 प्लस 100 प्लस 210 और प्लस 250, तो ये आ गया क्लास, एक सेकेंड, 700 प्लस 100 800 प्लस 25 825 प्लस 80 905 प्लस 100 1005 प्लस 210 प्लस 250, तो 1465 आ रहा है, ठीक है, 1465। लेकिन मुझे निकालना क्या है, नेशनल इनकम। बेटा नेशनल इनकम को क्या कहते हैं, नेशनल इनकम कहते हैं एनएनपीएफसी, और गिवन क्या है बेटा यहाँ पे एनडीपीएफसी। मैंने आपसे कहा था जो दे रखा हो उसे राइट हैंड साइड, जो निकालना हो उसे लेफ्ट हैंड साइड, क्लॉकवाइज चलना है घड़ी की तरह, लेफ्ट से राइट, ठीक है। तो नेट से नेट कुछ नहीं करना, सेम है ना, नेट से नेट तो सेम ही है। डोमेस्टिक से नेशनल में क्या करोगे आप, प्लस करोगे एनएफआईए, एफसी से एफसी में कुछ नहीं करना, आपको दे रखा है एनडीपीएफसी और आपको जो निकालना है वो क्या है क्लास, वो आपको एनएनपीएफसी निकालना है। तो ये 1465 आपका एनडीपीएफसी आ गया अब आपको क्या करना है, निकालना है एनएनपीएफसी, तो प्लस कर दो एनएफआईए, ढूंढो इसमें net factor income from abroad आपको दे रखा हो कितना, माइनस का twenty, net factor income from abroad minus का ट्वेंटी, तो ये आप माइनस ट्वेंटी कर दोगे तो ये आंसर आ गया वन डबल फोर फाइव। बेटा आपका ना ये क्वेश्चन ना इसका आंसर मिसप्रिंट है, इसे ठीक कर लेना, वन डबल फोर फाइव इसके आंसर में मिसप्रिंट है, कुछ गलती है इसके आंसर में, तो आप इसको ठीक कर लीजिएगा, वन डबल फोर फाइव ही आंसर होगा। एक बार हम क्रॉस क्रॉस चेक कर लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या लेना होता है एनडीपीएफसी में, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज, वो आपको नहीं दिया तो इन कैश और काइंड आपने ये लेना है। एम्प्लॉयर का कॉन्ट्रीब्यूशन लेना है आपने, दैट इज 825। और फिर आपको लेना है rent royalty interest profit, rent है 80, रॉयल्टी इस क्वेश्चन के अंदर आपको कहीं भी नहीं दिया गया है, इंटरेस्ट है आपका 100, प्रॉफिट्स है आपका 210, और मिक्स इनकम सेल्फ एम्प्लॉयड आपको देखा 250। तो आपने इन सबको जोड़ा, 825 ये आ गया, प्लस आ गया 80 प्लस 100 180, प्लस आ गया 210 प्लस आ गया 250, दैट इज 1465। अब आपको गिवन क्या है एनडीपीएफसी और निकालना क्या है एनएनपीएफसी, तो डी से N plus N F I, N F I आपको दे रखा है माइनस का 20, तो ये आंसर आएगा। इसको ठीक कर लेना क्लास, ये क्वेश्चन का प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो आप इसका आंसर ले लेना वन डबल फोर फाइव, ठीक है। ये एक्सपेंडिचर मेथड का है अगला क्वेश्चन। अब देखो इस क्वेश्चन में आपको National income निकालना है और कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज निकालना है, लेकिन इस क्वेश्चन को तो हम तभी कर पाएंगे जब हमारा इनकम और एक्सपेंडिचर दोनों मेथड कंप्लीट होगा। सेम यहाँ पे इनकम एक्सपेंडिचर दोनों मेथड कंप्लीट होगा तो ही कर पाएंगे। तो अब आगे जितने भी क्वेश्चन है बेसिकली, जैसे ये रहा क्वेश्चन एक, एक बार इसको देखो 27 क्वेश्चन, आपको इनकम मेथड और एक्सपेंडिचर मेथड दोनों को लगा के निकालना क्या है, निकालना क्या है बताओ बताओ बताओ, जीएनपीएफसी, जीएनपीएफसी निकालना है, ठीक है। बट अगर हम अभी इनकम मेथड लगाएंगे, एक्सपेंडिचर मेथड तो हम अगली क्लास में देखेंगे, तो उसको इस क्वेश्चन को तब पूरा करेंगे, एक्सपेंडिचर मेथड से भी आंसर सेम आना चाहिए। तो अभी मैं इनकम लगा रहा हूँ, तो इनकम से क्या निकलेगा बोलो, एनडीपीएफसी। तो एनडीपीएफसी के लिए सबसे पहले क्या लेते हैं बोलो, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज, ढूंढो कॉम्पनसेशन एम्प्लॉयज 1850। फिर आपको कुछ भी नहीं लेना, वेजेस सैलरी ये सब नहीं लेना आपने, रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट प्रॉफिट, तो रेंट कितना है 400, ठीक है, रेंट 400 है। रॉयल्टी कितना है मुझे बताओ, रॉयल्टी, रॉयल्टी नहीं दिया, इंटरेस्ट है 500, इंटरेस्ट कितना है क्लास 500, और प्रॉफिट्स कितना दे रखा है क्लास आपको, प्रॉफिट्स ये रहा 1100। तो rent royalty interest profit, mix income दिया गया है क्या आपको बताओ, मिक्स इनकम इस क्वेश्चन में मुझे नहीं दिया गया है। तो रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट प्रॉफिट यानी कि एनडीपीएफसी आ गया 1850 प्लस 400 प्लस 500 प्लस 1100, ये आएगा 3850। और मुझे गिवन क्या है एनडीपीएफसी, और मुझे निकालना क्या है बताओ जरा, जीएनपीएफसी। तो एन से जी में जाने के लिए प्लस करूंगा डेप्रिसिएशन, डी से एन में आने के लिए, डी से एन में आने के लिए प्लस करूंगा एनएफआईए, और एफसी एफसी सेम है तो कुछ नहीं करना। तो ये आ गया 3850 प्लस डेप्रिसिएशन। आप ढूंढो डेप्रिसिएशन कितना दिया हुआ है, कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल आपको 100 दिया हुआ है, plus NFIA net factor income from abroad ये माइनस का 50 दिया गया है, तो ये आपका आंसर आ गया 3900। तो आप एक्सपेंडिचर मेथड जब लगाओगे ना तो एक्सपेंडिचर मेथड से भी जो आंसर आएगा वो आपका 3900 ही आएगा एक्सपेंडिचर मेथड से भी।
तो आई होप 27 क्वेश्चन आपका अच्छे से कंप्लीट हो गया। इस तरीके से क्लास जो भी इनकम मेथड के क्वेश्चंस हैं उनको प्लीज आप बना लेना, और अगली क्लास में हम पढ़ेंगे एक्सपेंडिचर मेथड। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, काफी कुछ सीखने को मिला होगा। तो आप लाइक करो, जो भी कमेंट है क्लास आप वो करो और अपने सारे दोस्तों को शेयर करो। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।